रिप्ले क्राफ्ट जब इस मॉड का आइडिया मेरे को आया था या फिर जब मैं इस मॉड को बना रहा था तो मेरे को इतना ज़्यादा उम्मीद नहीं था कि ये मॉड चलेगा बट इस मॉड को ग्लोबली बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला। मतलब इंडिया से तो मिला ही बट ग्लोबली भी बहुत ज़्यादा ही इसको सपोर्ट मिला। तो अब बारी थी इस मॉड को अपडेट करने की, इस मॉड में और भी नए फीचर्स को ऐड करने की। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिप्ले क्राफ्ट के नए वर्जन के बारे में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो रिप्ले क्राफ्ट का वर्जन है या फिर जो ये वाला अपडेट है वो है वन एंड हाँ मुझे पता है बहुत सारे लोग बोलोगे, कुछ लोग तो गुस्सा भी होंगे कि भाई ये क्या है, तुम तो बोल रहे थे वर्जन टू आएगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बारे में ना मैं इस वीडियो के लास्ट में बात करूँगा, इसलिए आप प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखना। उससे पहले ना हम वर्जन 1.5 के बारे में अच्छे से बात कर लेते हैं, प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक देखना। तो सबसे पहला स्टेप ऑब्वियसली इसको डाउनलोड करना और इसको इंस्टॉल करना माइनक्राफ्ट के अंदर। तो इसमें बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स आती हैं, तो थोड़ा सा हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको मॉड को डाउनलोड करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्लीज़ कहीं और से भी डाउनलोड मत करना, बहुत सारे पैच वगैरह आते हैं तो मेरे को फिक्स करते रहना पड़ता है। तो एकदम लेटेस्ट वर्जन जो रहेगा वो आपको मेरे लिंक पे ही मिलेगा और वहाँ से मेरे को सपोर्ट भी होता है, इसलिए कहीं से और डाउनलोड प्लीज़ मत करना। और हाँ, एकदम लेटेस्ट वर्जन में रहना माइनक्राफ्ट का, ये चलेगा। वन पॉइंट ट्वेंटी पॉइंट थर्टी से ऊपर रहोगे ना तो ये आराम से चल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फिर आपको यहाँ पे एक जिप फाइल मिलेगी। जिप फाइल को आप चाहो तो रिनेम करके डॉट एम सी इसके लास्ट में लिख दोगे, फिर आप उसको इंपोर्ट कर सकते हो। या फिर जिप फाइल को जब आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको एक फाइल मिल जाएगी एम सी पैक वाली, उसको भी आप इंपोर्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो इस तरीके से आप इजिली इसको इंपोर्ट कर लोगे। और जैसे ही मॉड इंपोर्ट हो जाएगा गेम के अंदर, आपको यहाँ पे एक बिहेवियर पैक मिल जाएगा। बिहेवियर पैक के सेक्शन में उसको बस आप अपने वर्ल्ड में एक्टिवेट कर लेना। यहाँ पे आपको किसी भी एक्सपेरिमेंट को इनेबल नहीं करना, किसी भी एक्सपेरिमेंट या फिर चीट के बिना ये मॉड अच्छे से वर्क करता है। तो चीट या फिर एक्सपेरिमेंट की कोई भी टेंशन आपको नहीं लेनी, किसी को भी इनेबल मत करना। एंड बस इतना करने के बाद आप बस अपने वर्ल्ड को प्ले करना एंड यहाँ पास जो हमारा मॉड है गेम के अंदर आ जाएगा, अच्छे से वर्क करेगा। तो ना पहले क्या होता था, आपको डर्ट ब्लॉक चाहिए होती थी, बट अब मैंने ना आइटम को फिक्स कर दिया है, वो है यहाँ पे ब्लेज रॉड। बस आपको ब्लेज रॉड को लेना है और फिर आपको क्या करना है, बस लॉन्ग प्रेस करना है स्क्रीन के ऊपर। अगर आप पीसी में हो तो राइट क्लिक करना और यहाँ पे आप देखोगे रिप्ले क्राफ्ट का मेन्यू ओपन हो जाएगा। मैंने ब्लेज रॉड को इसलिए चुना है ना ताकि कोई दिक्कत ना हो, डर्ट ब्लॉक क्या है प्लेस भी करते हैं तो ऐसा होता है ना, प्रॉब्लम्स आती है, इसलिए मैंने यहाँ पे ब्लेज रॉड को एकदम फिक्स कर दिया। ब्लेज रॉड को यूज करके आप रिप्ले क्राफ्ट के मेन्यू को ओपन कर पाओगे। आप बताना आपको ये कैसा लगा। बाकी यहाँ जो रिप्ले क्राफ्ट का मेन्यू है इसी के अंदर सब कुछ है, इसका यूज करके आप सब कुछ कर पाओगे, जितने भी फीचर्स हैं सभी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो अब एक एक करके फीचर्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला जो फीचर है ना वो है एड फ्रेम का। ये अभी आप सभी को पता होगा। इमेजिन करो आपको ना यहाँ पे एक रिप्ले बनाना है, तो आप क्या करो, अपने आप को एकदम कैमरा मानो और उसी डायरेक्शन में देखो जहां आप कैमरा को दिखवाना चाहते हो, वहीं पे उसी लोकेशन में खड़े हो जाओ। फिर ऐड फ्रेम करो तो यहाँ पे आप देखो एक फ्रेम ऐड हो जाएगी। मतलब जहां पे भी आप अपने कैमरा को दिखवाना चाहते हो उसी डायरेक्शन में आपको देखते हुए और उसी लोकेशन में खड़े होते हुए आपको इन फ्रेम्स को प्लेस करते जाना है। आप यहाँ पे जितनी चाहो उतनी फ्रेम्स प्लेस कर सकते हो।
अब देखो मैंने इतनी सारी फ्रेम्स को लगा दिया है। अब मेरा कैमरा इन्हीं फ्रेम्स के थ्रू होता हुआ एक सिनेमैटिक को रिकॉर्ड करेगा और जो डायरेक्शन है ना वो सेम रहेगी जिस डायरेक्शन में आप देख रहे थे जब आप फ्रेम को प्लेस कर रहे थे, इसलिए इस बात का ध्यान रखना। ये चीज़ से ना बहुत ही ईजी हो जाता है कंट्रोल करना, मतलब आप अपने आप को एकदम कैमरा मानो और फिर उसी तरीके से फ्रेम्स को प्लेस करते जाओ तो बहुत ईजिली आप फ्रेम्स को लगा पाओगे। तो जब आप फ्रेम्स को लगा दोगे ना उसके बाद क्या करना है, आपको दूसरा ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट कैमरा का। इसके ऊपर क्लिक करते ही आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट नहीं होगा, मतलब कैमरा इस तरीके से आ जाएगा और रुकेगा, ये वेट करेगा जो पार्टिकल्स है ना इनका गायब होने का। फिर जैसे ये पार्टिकल्स गायब हो जाएंगे आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा ताकि एकदम क्लीन वाली लुक आए आपके वीडियो के अंदर। यहाँ पे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर सकते हो और फिर यहाँ से आपका बहुत ही कमाल का सिनेमैटिक शॉट बनेगा और जैसे ये कंप्लीट होगा आपके प्लेयर के पास नॉर्मली आ जाओगे। एंड हाँ, यहाँ पे ना आप प्लेयर को भी कंट्रोल कर सकते हो, आपका कैमरा एकदम अलग हो जाता है प्लेयर से, मतलब आपका प्लेयर यहाँ पे कुछ काम भी कर रहा है और साथ में कैमरा रिकॉर्डिंग भी कर रहा है। तो इस तरीके से मस्त आप सिनेमैटिक बना सकते हो। बाकी अब जो अदर फीचर्स हैं उनकी बात कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कैमरा की स्पीड पसंद नहीं आ रही या फिर और भी अदर चीजें हैं तो स्टार्ट कैमरा के बाद ना आपको उसके नीचे स्टॉप कैमरा का फीचर देखने को मिलेगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपने गलती से स्टार्ट कैमरा प्रेस कर दिया है तो आपका कैमरा देखो धीरे धीरे सिनेमैटिक शूट करने लगेगा। बट अगर आपको बीच में रुकना है तो बस आप स्टॉप कैमरा पे प्लेस कर देना और आपका कैमरा बंद हो जाएगा, आप नॉर्मली प्लेयर के पास कैमरा आ जाएगा। एंड फिर इसके नीचे आपको ना सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। तो सेटिंग्स के ऑप्शन के अंदर ना आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप पार्टिकल को बंद करना चाहते हो या फिर पार्टिकल को चेंज करना चाहते हो, अगर आपको हार्ड पार्टिकल पसंद नहीं आ रहा, आप यहाँ पे कोई भी अलग पार्टिकल लगा सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन हैं। फिर उसके बाद ना जो ईज है उसको चेंज कर सकते हो। ये बेसिकली जो एक फ्रेम से दूसरी फ्रेम में कैमरा जाता है ना उसके बीच में जो ट्रांजिशन या एनिमेशन होता है उसको ईज बोलते हैं। तो यहाँ पे भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे, आप ईज को चेंज कर सकते हो। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है कैमरा की स्पीड, उसको भी आप मैनुअली कुछ भी लिख के चेंज कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच जितना चाहो उतना लिख सकते हो। डिफॉल्ट में ये एट रहता है। एंड फिर आपको यहाँ पे एक और लास्ट में सेटिंग देखने को मिलेगी, वो है प्रीव्यू स्पीड। ये नई आई है, ये पहले नहीं थी, इसके बारे में मैं आपको आगे दिखाऊंगा। देन यहाँ पे आपको एक रिमूव लास्ट फ्रेम का ऑप्शन मिलता है, ये मैंने नया डाला है, बहुत ही रिक्वेस्टेड था। होता क्या है, अगर आप यहाँ पे कैमरा फ्रेम को प्लेस कर रहे हो देन आपने गलती से कोई फ्रेम लगा दी तो आप इसका यूज करके उस फ्रेम को हटा सकते हो। जैसे कि आप देखो यहाँ पे ये फ्रेम है ना, अब जैसे मैं क्लिक करूंगा ये फ्रेम हट जाएगी और इस तरीके से आप चाहो तो सारे फ्रेम्स को हटा सकते हो एक एक करके। तो ये भी काफी यूजफुल फीचर है। बाकी इसके बाद वही जो मैं बात कर रहा था प्रीव्यू कैमरा या फिर प्रीव्यू सिनेमैटिक का एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली अगर आपने ना बहुत ही बड़ा एक सिनेमैटिक बनाया है देन अगर आप उसको देखोगे कि वो क्या कैसा बना है, सही बना है गलत बना है, तो इसके ऊपर क्लिक करके आप बहुत ही फास्ट तरीके से अपनी सिनेमैटिक को देख सकते हो। तो बेसिकली आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने सही सिनेमैटिक बनाया है या फिर यहाँ पे कुछ आपको चेंजेस करने की जरूरत है। तो ये भी बहुत ही यूजफुल फीचर है। एंड हाँ, सेटिंग के अंदर जाके आप इसकी भी स्पीड को ज़्यादा कम कर सकते हो अगर आप चाहो तो।
डिफ़ॉल्ट में जो है वो ठीक ठाक रहती है, आप अपने हिसाब से देख सकते हो। बाकी फिर यहाँ पे एक और फीचर मिलेगा रिमूव ऑल फ्रेम्स का। फॉर एग्जांपल अगर आप एक जगह पे कोई सिनेमेटिक बना रहे थे, अब आपने बना लिया, आपका काम हो गया, तो बस इस बटन पे दबाओ और जितनी भी सिनेमेटिक है वो हट जाएंगी, जितनी भी फ्रेम्स हैं, और फिर आप यहाँ पे दूसरी जगह जाके नया सिनेमेटिक बना सकते हो। तो यही था रिप्ले क्राफ्ट का वर्जन 1.5 अपडेट। ना आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई इसके अंदर जो फीचर्स थे वो इतने ज़्यादा नहीं थे, एंड हाँ मैं ये चीज़ मानता हूँ, बट जिन लोग को पता है उन लोग को पता होगा ये कितना बेटर है पिछले वाले वर्जन से। और इसके अंदर मैंने बहुत सारे टेक्निकल चेंजेस किए हैं, बहुत सारी चीज़ों को चेंज किया है ताकि ये पुराने वाले वर्जन से अच्छा हो सके, अच्छा वर्क कर सके। बाकी अब फाइनली गाइस क्लियर कर देता हूँ वर्जन टू के बारे में। तो एक्चुअली हुआ क्या था, एक छोटी सी टाइम लाइन है। जब मैंने इसको वर्जन वन को रिलीज किया था लाइक तीन चार महीने पहले, तो रिलीज के जस्ट बाद मेरे को ब्रेक पे जाना पड़ा था। बट उसी टाइम पे ब्रेक के टाइम पे मैं कुछ फीचर्स को बना रहा था और वो फीचर्स बहुत ही मस्त काम कर रहे थे, तो मैं काइंड ऑफ एक्साइटेड हो गया। और यहाँ पर मेरी छोटी सी गलती थी, मैंने बहुत जल्दी अनाउंस कर दिया कि रिप्ले क्राफ्ट वर्जन टू बहुत ही मस्त होने वाला है, क्योंकि मैं ऐसे फीचर्स पे काम कर रहा था। एंड वहाँ पे ये मेरी छोटी सी गलती थी, मेरे को इतना जल्दी अनाउंस नहीं करना चाहिए था, और क्योंकि ब्रेक था तो मैं इतना ज्यादा काम भी उस चीज पे नहीं कर पा रहा था। एंड इन सब चीजों को बनाने में सही में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, एक एक फीचर को बनाने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है और मेहनत लगती है, और इसलिए मेरी छोटी सी गलती थी, मेरे को इतना जल्दी अनाउंस नहीं करना चाहिए था। बट जो फीचर्स है ना वो बहुत ही मस्त बन चुके हैं, काम भी कर रहे हैं, बट इतने अच्छे से रेडी नहीं हुए हैं कि मैं उनको रिलीज कर दूं, इसलिए वर्जन जो टू है वो लेट है। बट डोंट वरी, मैं यहाँ पे क्या करूंगा, यहाँ पे मैं बहुत सारे जल्दी जल्दी अपडेट निकालूंगा, उनके अंदर बहुत सारे नए नए फीचर्स को लाऊंगा। जो भी आप फीचर को बोलोगे मैं उसको यहाँ पे डालता जाऊंगा। और हाँ, वर्जन टू पे भी काम चल रहा है तो वो जैसे ही बन जाएगा फिर वो तो मिल ही जाएगा आपको। तो होप आप समझोगे, मुझे पता है आप समझोगे। बाकी हाँ, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। बताना किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। बाकी thank you so much for watching.